दोस्तों नमस्कार, मैं हूं देवेश। दोस्तों वीडियो की शुरुआत में आप में से जो भी आत्मनिर्भर इन्वेस्टर्स यस बैंक पर हीरो जीरो स्ट्रेटजी इंप्लीमेंट कर रहे हैं उन सभी को बहुत बहुत बधाई। कृपा करके जो हीरो जीरो स्ट्रेटजी है उसका इस्तेमाल जारी रखें। और रही बात जो सप्लाई आने की बात हमने करी थी पिछले वीडियो में, वो सप्लाई मार्च 2023 में आनी है और वो जो फैक्टर है वो उनके लिए इम्पोर्टेंट है जिनका 6 से 12 महीनों का व्यू है। तो जैसा कि हमने उस वीडियो में भी कहा था, आप आत्मनिर्भर इन्वेस्टर्स हैं और आपके पास हीरो जीरो स्ट्रेटजी है और वह चल रही है यस बैंक पर, तो जब तक आपका मन करे तब तक आप उसका इस्तेमाल कीजिए। अब रही बात दोस्तों, जो नया घटनाक्रम हुआ है ताइवान को लेकर, चीन और अमेरिका के बीच में तनातनी चल रही है। अमेरिका की जो लोकसभा अध्यक्ष हैं वो ताइवान जा सकती हैं आज रात को। ये जो घटनाक्रम हुआ है बेसिकली 25 साल के बाद हो रहा है। अमेरिका ने चीन की जो रेड लाइन थी, लक्ष्मण रेखा जो चीन ने खींच रखी थी, उसको लांघने की कोशिश करी है। 25 साल बाद यह हो रहा है। इसलिए चीन जो कि ताइवान पर कब्जा करने की फिराक में था, उनकी जो एक्सपेक्टेशन थी उसके जस्ट विपरीत हो रहा है ये। इसलिए चीन ने सीरीज ऑफ एक्शन प्लान कर रखे हैं जो मिलिट्री से लेकर इकोनॉमिक तक हो सकते हैं। अब वास्तव में चीन वो एक्शन उठाता है अथवा नहीं, वो हमें नहीं पता, लेकिन अब मोटा मोटी कंफर्म हो चुका है कि अमेरिका की लोकसभा अध्यक्ष ताइवान जाने वाली हैं। फिर सवाल उठता है कि चीन क्या एक्शन लेगा, इस पर सवालिया निशान लगा हुआ है। और चीन कौन सा एक्शन लेगा और कितनी तीव्रता का एक्शन लेगा, और यदि चीन ने एक्शन लिया तो फिर काउंटर रिएक्शन अमेरिका की तरफ से क्या आएगा। तो कुल मिलाकर हम किस स्थिति में घुस रहे हैं, हम अनिश्चितता की स्थिति में घुस रहे हैं, असमंजस हो रहा है। हम निफ्टी पर नीचे पंद्रह दो सौ से चले थे, सत्रह तीन सौ के लगभग हम पहुंच चुके थे, लेकिन अभी अगर आप निफ्टी का चार्ट देखिए तो वहां पर हल्का सा कमजोरी का संकेत मिल रहा है और भविष्य के बारे में हमें पता नहीं है, अनिश्चितता है। तो दोस्तों जैसा कि हमने Atmanirbhar Investor Course में पढ़ा है, उन्हीं कॉन्सेप्ट को हम इस्तेमाल करते हैं। क्या कि दिन के अंत में बंदी कैसी आ रही है, उस बंदी को देखकर आपका जैसा मन हो, यदि भविष्य के प्रति आप में असमंजस है, यदि आपको लगता है कि ऊंट किस करवट बैठेगा मुझे नहीं पता, और आपके पोर्टफोलियो में कहीं संतुष्टिजनक प्रॉफिट है, जो आपको लग रहा है कि काफी अच्छा प्रॉफिट बन गया है, मेरी जो रबड़ी मुझे बनानी है उसके लिए बढ़िया मलाई पड़ गई है, तो आप एक मलाई का हिस्सा और निकाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। एक मलाई का टुकड़ा अपन ने कहाँ निकाला था, गुलाबी तार के पास। अब दूसरा जो मलाई का टुकड़ा निकालना है उसका समय आ गया है, इसलिए हमने यह वीडियो बनाया है। Atmanirbhar Investor Course में जो हमने वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी पढ़ी है वो क्या बताती है कि जब आपको संतुष्टि हो और आपको अनिश्चितता लगे, चार्ट पर संकेत मिले कि भैया अब जो है पता नहीं कल क्या होगा, तो आपको अगर लगता है कि भैया जी हमें जो है ज्यादा रिस्क नहीं लेनी, तो रिस्क मिनिमाइज कर लो। कैसे?
एक हल्की सी मलाई निकाल लो, हमें रबड़ी बनानी है मुनाफे वाली, उसके लिए हम हल्की हल्की मलाई निकालते रहेंगे ताकि हम कल के लिए तैयार हों। कल को मार्केट अगर अच्छा चलता है तो हम उछाल के लिए तैयार हैं, और यदि मार्केट गिरता है तो हमारे पास फिर कैश होगा, हम उसको डिप्लॉय करके अच्छा माल सस्ते दाम पर नीचे बटोर लेंगे। तो इस प्रकार क्या होगा, जो Atmanirbhar Investor Course में हमने पढ़ा है कि मार्केट में कुछ भी हो हमारा अनुमान गलत पड़ सकता है, कोई दिक्कत नहीं, अनुमान गलत पड़ा है, गुनाह थोड़ी किया है हमने, तो अनुमान गलत पड़ सकता है, इसलिए हम क्या करेंगे, रिस्क मिनिमाइज कर लेंगे वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी के हिसाब से। तो आपको जस्ट ये हाईलाइट करवाने के लिए हमने यह वीडियो बनाया था, खरीदने बेचने की सलाह नहीं दे रहे इस वीडियो में, जो हमने पढ़ा है उसको हम रिवाइज कर रहे हैं ताकि हम उसको इम्प्लीमेंट कर सकें बिल्कुल मौके पर। तो अब आप स्वतंत्र हैं, अपने विवेक से निर्णय लें और आगे बढ़ें। यह वीडियो आपने देखा उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।